Hello student, this is Akash Sharma और मैथ्स में आपका टॉपिक चल रहा है समांतर चतुर्भुज और त्रिभुजों के क्षेत्रफल। समांतर चतुर्भुज क्या होते हैं, आपके किस प्रकार के क्वेश्चन हमने किए थे और त्रिभुजों के क्षेत्रफल आप कैसे निकालते हैं, ये पिछली कक्षा में अच्छे से पढ़ चुके हैं, जिसमें समांतर चतुर्भुज का अलग फॉर्मूला होता है और समांतर चतुर्भुज में से किस प्रकार के त्रिभुजों को हम निकाल सकते हैं, उन दो त्रिभुजों को जोड़कर एक कैसे समांतर चतुर्भुज बना सकते हैं, ये हमने सीखा और उससे बेस हमने प्रश्नों को भी किया। आइए इस कक्षा में हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स को करते हैं और समझते हैं समांतर चतुर्भुज और त्रिभुजों के क्षेत्रफल से किस प्रकार के क्वेश्चन हमारे बन सकते हैं। अब देखिए, उदाहरण दिया गया है नंबर आपको वन। आकृति नाइन पॉइंट वन थ्री में ए बी सी डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है। कैसा है? समांतर चतुर्भुज है। और ई एफ सी डी एक आयत है। ई एफ सी डी क्या है? एक आयत है। अब देखेंगे इसमें A B C D, A B C और डी क्या है, एक समांतर चतुर्भुज है, जिसमें ई एफ सी डी एक आयत है। तो आपका आ गया ई एफ सी और डी एक क्या आ गया, आयत आ गया। अब साथ ही डी सी पर लंब है ए एल। सिद्ध कीजिए कि A B C D E F C D, second क्या है, A B C D is equal to D C into A L. अब देखेंगे आप, चूंकि आयत एक समांतर चतुर्भुज भी है, इसलिए ए बी सी डी बराबर E F C D, E F C D. अब उपरोक्त परिणामों में हम देखेंगे कि ए बी सी डी बराबर क्या हो गया, D C into F C, और आयत का क्षेत्रफल क्या आ गया, बराबर चौड़ाई गुणा लंबाई। तो लंबाई गुणा चौड़ाई ये आ गया वन। अब डी सी क्या है, ए एल पर लंब है, इसलिए ए एफ सी एल एक आयत है। ए एफ सी एल क्या आ गया आपका, एक आयत आ गया। अब देखिए ए एल बराबर क्या है, एफ सी, समीकरण नंबर दो आ गया। अब A B C D, A B C D बराबर है D C into A L के।
समीकरण नंबर एक और दो से हम इसको देखेंगे और अच्छे से करेंगे। आइए देखते हैं। आपको दिया गया क्वेश्चन नंबर थर्ड, पी और क्यू क्रमशः समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी की भुजाओं डी सी और ए डी पर स्थित बिंदु हैं। दर्शाइए कि ए पी बी बराबर है बी क्यू सी के। तो A B A P B बराबर है बी सी क्यू के, बी सी क्यू के या बी क्यू सी के। हमारा क्या आएगा, त्रिभुज A P B A P B और समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी एक ही आधार ए बी और एक ही समांतर रेखाओं ए बी, तो एक ही आधार इनका हो गया ए बी, देखेंगे आप, और एक ही समांतर रेखा ए पी। अब देखेंगे सी डी क्या है, ए बी हमारा समांतर है सी डी के, तो ए बी और सी डी, सी डी और ए बी क्या हो गए, समांतर हो गए, तो ए बी समांतर हो गया सी डी के। अब ए पी बी बराबर है one upon two A B C D के समीकरण नंबर वन में। यदि एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। इसी प्रकार आप देखेंगे त्रिभुज बी क्यू सी में बी क्यू सी और समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी एक ही आधार बी सी और एक ही समांतर रेखाओं ए डी समांतर रेखा बी सी के बीच स्थित है। अब देखेंगे बी क्यू सी बराबर है one upon two A B C D के। अब समीकरण नंबर वन और टू से हम देखेंगे ए पी बी बराबर है बी क्यू सी के। ये बात आपकी क्या होती है, यहाँ से क्लियर होती है। अब नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फोर दिया गया है आपको। आकृति सिक्स पॉइंट वन सिक्स में पी समांतर चतुर्भुज ए बी सी डी के अभ्यंतर में कोई स्थित बिंदु है। अब दर्शाइए कि ए बी सी और डी और पी आपको बिंदु दिया गया है। अब फर्स्ट क्या है, A P B plus P C D बराबर one upon two A B C D. Second P B D plus P B C बराबर A P B plus P C D. रचना देखेंगे आप, रचना पी से होकर ए बी के समांतर एक रेखा एम एन पी खींची, एम पी एन खींची तो ए बी सी और डी। अब ए बी बराबर क्या है, एम एन के, तो ए बी समांतर है किसके, एम एन के, रचना में दिया गया है क्योंकि आपको ये। अब ए एम समांतर है बी एम के, ए डी बराबर है किसके, समांतर है बी सी के, समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो से। अब ए बी एन एम एक समांतर चतुर्भुज है, एक समांतर चतुर्भुज है। अब ए पी बी बराबर one upon two A P N M, ये आपका आ गया। ये बात आपकी यहाँ से अच्छे से क्लियर होती है कि आपका A P A P N M ये क्या आ गया, एक समांतर चतुर्भुज है आपके। ए बी सी डी आपको दिया गया था जिसमें आपको ये बनाना था। अब नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> यदि एक त्रिभुज और एक समांतर चतुर्भुज एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित हों तो त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है। इसी प्रकार आप देखेंगे बी सी समांतर है एम एन के, रचना में दिया गया है, और डी एम समांतर है सी एन के। अब ए डी समांतर है बी सी के, समीकरण चार और समीकरण नंबर पाँच से। अब एम डी सी एन एक समांतर चतुर्भुज है। अब P C D P C D बराबर one upon two M D C N के है, समीकरण नंबर छः हो गया आपका। अब समीकरण नंबर तीन और छः को जोड़ेंगे जब हमारा तो आ जाएगा A P B plus P C D is equal to one upon two A B N M plus one upon two M D C N, और क्या आ गया आपका A P B plus P C D is equal to one upon two A B C D के। समीकरण नंबर आ गया आपका सात। अब नेक्स्ट देखते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन आपको दिया गया है, दर्शाइए कि समांतर चतुर्भुज के विकर्ण उसे बराबर क्षेत्रफलों वाले त्रिभुजों में बांटते हैं। समांतर चतुर्भुज के विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। अब आपको दिया गया है पी क्यू आर एस और ये आपको ओ बिंदु दिया गया है, इसलिए पी क्यू बराबर ओ आर है और एस ओ आर बराबर क्यू आर है। अब पी क्यू एस में पी क्यू क्या है, माध्यिका है, और अतः पी एस ओ बराबर पी क्यू ओ क्या है, समीकरण नंबर वन, तो एस ओ बराबर क्या है, क्यू ओ ओ क्यू के। त्रिभुज की माध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुज में विभाजित करती है। इसी प्रकार पी क्यू आर में देखेंगे Q R Q P Q O क्या है, माध्यिका है, जिसमें पी ओ बराबर क्या है, ओ आर के। अब पी क्यू ओ क्या है, ओ आर ओ के। अब आर क्यू आर एस में देखेंगे आर ओ क्या है, माध्यिका है, और क्यू आर ओ बराबर क्या है, आर एस ओ के। समीकरण नंबर तीन में, समीकरण नंबर एक, दो और तीन से हम देखेंगे तो आपका पी एस ओ बराबर है पी क्यू ओ के और आर क्यू आर ओ बराबर है आर एस ओ के। अतः समांतर चतुर्भुज पी क्यू आर एस के दोनों विकर्ण कौन कौन से, क्यू एस क्या है, क्यू एस और एक हो गया आपका पी आर, उसे समान बराबर क्षेत्रफल वाले चार चतुर्भुजों में बांटते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर आपको एट दिया गया है। एक्स वाई त्रिभुज ए बी सी की भुजा बी सी के समांतर एक रेखा है, जिसमें अब देखेंगे X Y A B C, A B C और एक्स वाई आपकी एक रेखा है, समांतर आपको दी गई है, और ई एफ भी आपको दी गई है एक रेखा। ए सी और सी एफ बराबर के आगे ए बी रेखा एक्स वाई को क्रमशः ई और एफ पर मिलती है, तो ई और एफ पर मिलती है आपको, ई और आगे आपका एफ, इस पर यह आपको मिलती है। अब दर्शाना है कि ए बी ई बराबर है ए सी एफ के। अब चतुर्भुज बी सी वाई ई में देखेंगे तो बी ई समांतर है सी वाई के, बी सी समांतर है ई वाई के, ये आपको दिए गए हैं, इसलिए बी सी वाई ई एक समांतर चतुर्भुज है। <clears throat> त्रिभुज ए बी ई और समांतर चतुर्भुज बी सी वाई ई एक आधार बी ई और समांतर रेखाओं बी ई समांतर है ए सी के बीच स्थित है के बीच स्थित है। अब ए बी ई बराबर है one upon two B C Y E के। यदि एक त्रिभुज और समांतर चतुर्भुज एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच स्थित हो तो त्रिभुज का क्षेत्रफल समांतर चतुर्भुज के क्षेत्रफल का आधा होता है, ये बात हमें पता है। इसी प्रकार त्रिभुज ए सी एफ और समांतर चतुर्भुज बी सी एफ एक्स एक ही आधार सी एफ और एक ही समांतर रेखाओं सी एफ समांतर है ए बी के बीच स्थित है। अब ए सी एफ बराबर one upon two B C F X समीकरण नंबर दो, बी सी वाई ई क्या आ गया आपका बी सी एफ एक्स के आगे समीकरण नंबर तीन। एक ही आधार बी सी वाले एक ही समांतर रेखाओं कौन कौन सी, के बीच स्थित समांतर चतुर्भुज क्षेत्रफल में बराबर होते हैं और समीकरण नंबर एक, दो और तीन से हमने इनको लिया है। अब देखिए आपको क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया है। चतुर्भुज ए बी सी डी के विकर्ण ए सी और बी डी परस्पर बिंदु ओ पर इस प्रकार प्रतिच्छेद करते हैं कि ए ओ डी बराबर है बी ओ सी के, और हमें सिद्ध कीजिए कि ए बी सी डी एक समलंब है। ए बी सी डी एक क्या है, समलंब है। अब ए ओ डी बराबर है बी ओ सी के दिया गया है आपको, दोनों और ए ओ बी जोड़ने पर, ए ओ बी जोड़ने पर तो A O D plus A O B बराबर B O C plus A O B. अब ए बी डी बराबर है ए बी सी के। अब ए बी डी और ए बी सी एक ही आधार ए बी पर स्थित है और ए बी डी बराबर है ए बी सी के, जहां ए बी समांतर है डी सी के। एक ही आधार और त्रिभुजों के जो क्षेत्रफल बराबर हो, समांतर रेखाओं के बीच स्थित ए बी सी डी क्या है, एक समलंब है। ये बात आपकी क्लियर हो गई। ए बी सी डी क्या आ गया, एक समलंब है, तो ए बी सी डी एक समलंब है। ये बात आपकी क्लियर हो गई, इतना आपने समझा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन दिया गया है। P और Q क्रमशः त्रिभुज ए बी सी की भुजाओं ए बी और बी सी के मध्य बिंदु है और आर रेखा खंड क्या आ गया आपका, देखिए ए बी सी दिया गया है, आर दिया गया है बिंदु, पी क्यू आपको दिया गया है। ये आपकी रेखा यहाँ से जुड़ गई है। अब P R P R Q one upon two A R C और पी बी क्यू बराबर ए आर सी, ये आ गया second, R Q C upon three upon eight A B C. अब रचना देखिए, A Q P C R C और आर ओ को मिलाया। अब ए पी क्यू में क्यू आर माध्यिका है दिया है, पी क्यू आर बराबर one upon two P Q P. त्रिभुजों की माध्यिका से बराबर क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुज में विभाजित करती हैं, तो हमने देखा पी क्यू क्या है, माध्यिका है दिया है। ए पी क्यू बराबर one upon two A B Q second आ गया, आपकी माध्यिका दिया गया है। अब नेक्स्ट देखिए, अब A B Q one upon two A B C समीकरण नंबर तीन। अब तीनों को जोड़ ले से हमने ले लिया, one upon eight A B C आ गया और माध्यिका सी आर है तो हमने one upon two A B C ले लिया, समीकरण नंबर पाँच हो गया। अब त्रिभुज की माध्यिका उसे बराबर क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुज में विभाजित करती है, तो ए बी सी में सी पी क्या है, माध्यिका है दिया है, ए पी सी क्या आ गया one upon two A B C. अब पाँच और छः से तो one upon four A B C आ गया, समीकरण नंबर सात। चार और सात से देखेंगे तो P Q R one upon A B C one upon two one upon A A B C is equal to one upon two A R C. इतना आपको क्लियर हुआ। अब आपको दिया गया है ए बी सी में पी क्यू क्या है, माध्यिका है, अब ये वन अपॉइंट टू हो गया। इसी प्रकार ए बी ए क्यू माध्यिका है, ए पी क्यू में one upon two A B C हो गया, सोलह सत्रह अट्ठारह से, तो पी क्यू बी क्या आ गया ए आर सी। ये बात आपकी क्लियर हो गई। तो आज आपने क्या सीखा कि हम किस प्रकार अपने चतुर्भुज और त्रिभुज के क्वेश्चंस को कर सकते हैं और उससे बेस हमने काफ़ी क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को किया और उस पर प्रैक्टिस की। आगे का हम नेक्स्ट क्लास में करते हैं। Thank you.